अच्छा आपने बच्चपन में एक कथा पड़ी होगी, सबने जुरूर पड़ी होगी, और इससे आप अंदार लगा सकते हैं, कि स्मार्ट वर्क क्या होता है, हार्ड वर्क क्या होता है। हम बच्चपन में थे तो एक कथा सुना पड़ाते थे, कि एक गड़े में पानी था, पानी जड़ा गहरा था, और एक कववा पानी पीना चाहता था, लेकिन अंदर वो बहुत नहीं पाता था, तो इस कववे ने छोटे-छोटे कंकर उठा करके उस गड़े में डाले, और द अब इसको आप क्या कहेंगे, हार्डवर कहेंगे, कि स्मार्डवर कहेंगे, और देखिए, ये जब कथा लिखी गई था, तब स्ट्रॉ नहीं था, वरना एक कववा बाजार पे जाके स्ट्रॉ लेके आता, कुछ लोग होते हैं, जो हार्डवर कहीं करते रहते हैं, कुछ लोग होते हैं, जिनके जिवन में हार्डवर का नामों नुशान नहीं होता हैं, कुछ लोग होते हैं, जो हार्डवर करते हैं, और कुछ लोग होते हैं, जो स्मार्डवर करते हैं, और इसलिए, कववा भी हमें सिखा रहा है, कि स्मार्टली हार्डवर कैसे करना, और इसलिए, हमें हर काम को, पहले काम को बारी कैसी समझी है, कुछ लोग होगे हैं, आपने देखा होगा, कि चीज़ों को समझने के बज़ाए, सीधा ही अपनी बुद्धी अपनाना शुरू कर देते हैं, पि धेर सारी महनत करें, परना मिलता ही नहीं हैं, मुझे आध हैं, मैं बहुत पहले ट्राइबल बेल्ट में काम करता था, तो मुझे काफी इंटियर में जाना था, तो किसी ने हमें उस जमाने की जो पुरानी जीफ होती थी, उसने विवस्था कि आप उसको लेके जाईए, अब सुबह हम कोई साड़े पाच बें निकलने माले थे, लेकिन हमारी जीफ चली नहीं रही थी, हम अब देर सारी कोशिश से कि धक्ये मारे ये क्या, दुनिया भर का हाड़ वर्क किया, लेकिन हमारी जीफ नहीं चली, की सातरे सात बज़ गए तो येक मेकेनिक को बुलाया, अब मेकेनिक ने, शोवस्थे मुश्चिछ से दू मिनिट लगाया होगा, और दो मिनिट में उसने छीक कर दिया, और फिर वो कहे, सब 200 वे देने पड़ेंगे, बने खाइब यार दो मिनिट का 200 रुपया बुले साभी दो मिनिट का 200 रुपया नहीं है ये पचांस साल के अनुभव का 200 रुपया है अब हम हाड़ वर्क कर रहे है जिब नहीं चल रही थी उसने स्मार्टली थोड़े से बोल टाइट करने थे hardly उसको दो मिनिट लगा हो गई गड़ी चल गई कहने का ताथ पर यह है कि हर चीज बड़ी महनद मद्दूरी से करेंगे तो होगा ऐसा आप देखा होगा पहलवान जो होते हैं जो खेल कुद की दुनिया के लोग होते हैं उसको कौन सा खेल से वो जुड़ा हुआ है उस खेल में उसको किस मसल्स की ज़रुवत होती है जो ट्रेनर होता है उसको मानूम है अब जैसे विकेट की पर होगा तो विकेट की पर को ऐसे ही जुक करके गंतों तो खड़े रहना होता है हमें क्लास में, कुछ गलत किया, और टीचर कान पकड़के नीचे भीठा देते है iki तिर न हमें दर ऑखे, तो कितना दर्द होता है, होता है यऑ नहीं होता है, तो साइकोलोजिकल भी होता है, पैर आजिकल भी होता है, अब तकलिफ होती हैना लेकिन ये जो विकेट कीपर होता है ना उसकी ट्रेनिंग का हिस्सा होता है उसको गंतों तक ऐसे कढ़ा लगते हैं ताकि दीर दीर उसके वो मसल मचबूत हो जाएं ताकि वो बिकेट की परकेज़ा gives a call it baller होता है तो उसको उस विधागी जरूत नहीं है उसको दूसरी विधा की है हर चीज प्राप्त करने की कोशिश से मेहनत बहुर लगेगी हाथ मेरुचे करते रहो दोड़ते रहो ठिकना करो फलाना करो जेनरल हेल्थ के लिए फिटनेस के लिए ठीक है लेकिन अगर मुझे एच्व करना है तो उन स्पैसिपिक एरियाज को मुझे एड्रेस करना होगा और ये जिसको समझ होती है वो परिणाम भी देता है अगर बॉलर है और उसके ये मसल्स ठीक नहीं है तो कहां बॉलिंग कर पाएगा कितनी ओवर कर पाएगा जो लोग बेट लिप्टिंग करते हैं उनके अलग प्रकार के मसल्स को मजबूत कर ना होता है हाड़ वर तो वो भी करते हैं लेकिन वो स्मार्टली हाड़ वर करते हैं और स्मार्टली हाड़ वर करते हैं तब जाकर करना है